तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल KSfurnitureideas में। फ्रेंड्स, आज के इस video में हम आपको हाइड्रोलिक, जो बेड में हाइड्रोलिक पंप लगता है वो लगा कर दिखाएंगे मात्र दो मिनट में, दो से तीन मिनट में दोस्तों लगा के हम आपको दिखाएंगे। तो video में बने रहें। जैसा कि ये देख रहे हैं, ये हाफले का है हाइड्रोलिक फिटिंग, जो कि हम इसको लगा कर दिखाएंगे। तो हमने बॉक्स ऑलरेडी बना लिया था, तीन तीन फीट का दो बॉक्स बनाया था और उसको नट बोल्ट के ज़रिए जो है दोस्तों एक में ज्वाइंट कर लिया था। दोस्तों इसको लगाना बिल्कुल आसान है, यदि एक बार video आप पूरा वॉच कर लेते हैं तो आप लगा सकते हैं। और इसमें दोस्तों कुछ करना नहीं है, सीधा सिंपल होता है। जैसा कि ये देखिए एटीन एम एम की पट्टी है, उसको आप हेड की तरफ दो, दोस्तों उसको हेड की तरफ ऐसा लगा देना है और ऊपर से एकदम लेवल, ऐसे ऊपर से एकदम से लेवल पकड़ के इसमें स्क्रू लगा देना है। दोस्तों इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको कि इसको पहले पूरा बैठा दीजिए, उसके बाद ऊपर से लेवल कीजिए। और इसको जो है दोस्तों आप इसका स्क्रू जो रहेगा वो आप छोटा मत लीजिए, उसको बड़ा वाला लगाइए जैसे कि हम लगा रहे हैं। उसके साथ यदि हाफले का लेते हैं तो उसमें आता है मोटा वाला स्क्रू, तो आप उसको मोटा वाला ही लगाइए, क्योंकि जब एक बार हाइड्रोलिक उसमें फिट हो जाएगा तो सारा लोड उसी पे पड़ेगा। तो देखिए इसको हमने दोनों तरफ से ऐसे ही फिट कर लिया। बस ऊपर से आप लेवल फिट कर दीजिए और सामने की तरफ से, मतलब हेड की तरफ से आपको थोड़ा सा पौना इंच या एक इंच का स्पेस देना है, ज़्यादा मत दीजिए, पौना इंच देंगे तो एकदम अच्छा रहेगा, पौना इंच आप दे दीजिए। दोस्तों लगाने का इसका तरीका अलग-अलग होता है, लेकिन हम किस तरह से लगाते हैं वो आपको बता रहे हैं। ये देखने के बाद आपको दूसरा video देखने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। दोस्तों जैसे हाफले का लगता है वैसे हिटिच का भी लगता है, उसी तरह से हमारा इबको का लगता है, स्लिक का भी सेम ही लगता है, मिला जुला के सारा इसी तरह से लगता है जो इस टाइप का आता है। दोस्तों इसकी कैपेसिटी 200 केजी का है दोस्तों, इसमें 150 केजी का भी आता है, उससे कम का भी आता है। लेकिन यदि आप किंग साइज का बेड लेते हैं तो उसमें कम से कम 200 केजी का आप लगाइए। वो मैट्रेस पे डिपेंड करता है, मैट्रेस यदि हैवी वाला ले रहे हैं तो उसमें आप जो है 200 केजी का ही लगाइए, या थोड़ा हल्का लेते हैं तो 150 का भी चल जाता है। तो कुछ इस तरह से आप इसको फिटिंग कर लीजिए। होने के बाद दोस्तों इसको कई तरह से लगाया जाता है। कुछ लोग ये बॉक्स के अंदर इसी में घुस के मार्किंग करते हैं, तो पूरा प्रोसेस उतना हमको करने की ज़रूरत नहीं, बस सामने से पहले ऐसे फिट कर दीजिए, फिर ये दोनों तरफ से पंप को फिट कर दीजिए। लेकिन पंप लगाने से पहले दोस्तों इसका ऐसे जैसे ये प-, बैठा हुआ है इसी को ऐसे मार्किंग कर लीजिए ऊपर से एकदम हेड रख के, और एक इसी तरह से दोस्तों फिट कर लीजिए इसको कुछ इस तरह से, और बाद में इसका ऊपर से जो है टॉप लगा दीजिए, तो हमारा इसी तरह से फिट हो जाएगा। एकदम आसान है दोस्तों लगाना बिल्कुल। और इसको थोड़ा अच्छे से आप टाइट कर लीजिएगा, क्योंकि नट बोल्ट है इसमें सामने की तरफ थोड़ा सा रबर देता है ताकि वो बाई चांस स्लिप हो तो मतलब आगे की तरफ ना आए और बार-बार ऑपरेट करने से जो है वो खुल के गिर ना जाए। इसलिए दोस्तों इसको आप अच्छे से टाइट कर लें। तो देखिए हमने जो है इसको हाइड्रोलिक पंप लगा दिया है और इसको टाइट कर दिया है। और ऊपर से टॉप भी दोस्तों हेडबोर्ड में टच करके जहाँ जहाँ इसका होल आ रहा है, मार्किंग आ रहा है, उसको चार स्क्रू पहले लगा दीजिए। उसके बाद थोड़ा सा ऑपरेट करके देख लीजिए, यदि एकदम सही रहता है दोस्तों तो उसको पूरा कम से कम, ये देखिए ऊपर से पूरा ऐसे कम से कम जो है तीन तीन जो है नट बोल्ट लगाइए। स्क्रू की बात नहीं मैं कर रहा हूँ, नट बोल्ट आर से पार जो रहता है दोस्तों उसको ऐसे आप बीट से होल मार के हाफले में देखेंगे, इबको में देखेंगे, सब में वो देता है। तो आप आरो पार टॉप के उस पार से इस पार करके ऐसे जैसे देखिए ये जो है हमारा एक वाशर लगा के अच्छे से इसको टाइट कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों सारा लोड इसी पे रहता है तो स्क्रू पे उतना भरोसा नहीं रहता है। तो कम से कम तीन तो आप एक इस छेड़े पे एक इस छेड़े पे इधर करके ही लगा।